नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। India Book of Records 2024 से नवाजा गया Bihar का यह बच्चा, मलमास मेला बना रहा यह नया रिकॉर्ड। साइबर ठगों ने बदला ठगी करने का तरीका, ऐसे बरते सावधानी। जल्द ही Bihar वासियों को मिलेगी जाम से मुक्ति। हार के बाद कप्तान हार्दिक पांड्या ने कही बड़ी बात। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। India Book of Records 2024 से नवाजा गया Bihar का यह बच्चा। Bihar की राजधानी पटना के 17 साल के शशांक देव को उनके एक आविष्कार के लिए India Book of Records 2024 के खिताब से नवाजा गया है। बता दें कि उनका यह आविष्कार महिलाओं की सुरक्षा को लेकर है, जिससे अपराधियों को 400 वोल्ट का झटका मिलता है। मालूम हो कि शशांक देव सबसे युवा हैं जिन्होंने महिलाओं की सुरक्षा के लिए स्मार्ट सेफ्टी प्रोटेक्टर बनाया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि शशांक को मेडल, सर्टिफिकेट और आईडी कार्ड मिला है। उन्होंने इस खिताब को पाने के लिए एक महीने पहले जून 2023 में आवेदन किया था। मालूम हो कि शशांक के द्वारा बनाया गया device rechargeable lithium ion battery पर काम करता है। इसे बनाने में उन्हें पूरा छह महीने का समय लगा। इस डिवाइस का पहला बटन दबाने पर एक मैसेज फैमिली और पुलिस के बीच चला जाता है और साथ ही लोकेशन भी सेंड हो जाते हैं। वहीं दूसरा फीचर इस डिवाइस में कॉलिंग का है, जो ऑटोमेटिकली रिकॉर्ड हो जाता है और तीसरा फीचर 440 वोल्ट देने का है। बिजली की समस्या दूर करने को विभाग ने शुरू की अनोखी पहल। लोगों को बिजली की समस्या से जुड़ी शिकायतों को देखते हुए बिजली विभाग की ओर से एक नई पहल की शुरुआत की गई है, जिसके तहत अब लोग व्हाट्सएप के जरिए भी बस एक मैसेज कर अपनी समस्या का समाधान पा सकते हैं। बता दें कि इसके लिए विभाग की ओर से एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाया गया है, जिस पर उपभोक्ता अपनी समस्या को बता सकते हैं और फिर उनकी परेशानी का निपटारा कर दिया जाएगा। वहीं समस्या के निपटारे की जानकारी भी उपभोक्ता को तुरंत उपलब्ध हो जाएगी। मालूम हो कि मिली जानकारी के अनुसार विभाग की ओर से जो व्हाट्सएप ग्रुप बनाया गया है, उनमें फीडर निकलने वाले हर इलाके के कुछ कुछ लोगों को जोड़ा जाएगा और इसके जरिए ही बिजली से जुड़ी कोई जानकारी ग्रुप में दी जाएगी। मलमास मेला बना रहा नया रिकॉर्ड। राजगीर में चल रहा विश्व प्रसिद्ध मलमास मेला इस बार नया रिकॉर्ड बना रहा। दरअसल इस बार शुरुआती 10 दिनों में बासठ लाख से अधिक श्रद्धालु मेला परिसर में पहुंच चुके हैं। ऐसे में अभी यह मेला दो सप्ताह से अधिक चलने वाला है, जिसको लेकर ऐसी उम्मीद की जा रही है कि इस बार मलमास मेला में आने वाले लोगों की संख्या काफी अधिक होगी। बता दें कि पिछली बार मलमास मेला के दौरान 70 से 80 लाख श्रद्धालु पहुंचे थे, लेकिन इस बार यह रिकॉर्ड टूट सकता है। विभागीय जानकारी के अनुसार 28 जुलाई तक मलमास मेला में करीब बासठ लाख पचपन हजार श्रद्धालु आ चुके हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस बार यह मेला 16 अगस्त तक चलने वाला है। Softball association of Bihar की तरफ से शिविर का आयोजन। Softball association of Bihar की तरफ से Bihar की राजधानी पटना में बीते दिन पांच दिवसीय शिविर का आयोजन किया गया, जो कि 2 अगस्त तक चलेगा। इस दौरान एसोसिएशन अपने प्रशिक्षकों व अंपायरों को और सशक्त बनाने का काम करेंगे। मालूम हो कि प्रशिक्षण शिविर में विभिन्न जिलों के प्रशिक्षक व अंपायर भाग ले रहे हैं। वहीं इन सबके अलावा 12 अगस्त को पटना में Softball association of Bihar की वार्षिक आम सभा की बैठक भी की जाएगी। मालूम हो कि Bihar में ऐसा पहली बार हो रहा है कि Softball खेल में कोच व अंपायरों का सेमिनार आयोजित किया जा रहा। इस सेमिनार में खेल में आई तकनीकी बदलाव पर चर्चा के साथ आगामी निर्धारित प्रतियोगिताओं को लेकर भी रूपरेखा तैयार की जाएगी।
साइबर ठगों ने बदला ठगी करने का तरीका, ऐसे बढ़ते सावधानी। बदलते समय के साथ साइबर ठग भी अपनी ठगी करने के तरीके में बदलाव लाते जा रहे हैं। ऐसे में लोगों को अब सावधानी बरतने की और भी जरूरत हो गई है। बता दें कि अब साइबर ठग 5G network के नाम पर लोगों को ठगने का काम कर रहे हैं। दरअसल साइबर ठग के द्वारा मोबाइल पर एक लिंक भेजकर नेटवर्क को 5G में अपग्रेड करने का झांसा दिया जाता है। ऐसे में लिंक पर क्लिक करते ही ओटीपी के जरिए खाते से रकम गायब हो जाते हैं। मालूम हो कि इस तरह के कई मामले सुनने को मिल रहे हैं। ऐसे में साइबर सेल की तरफ से विशेष सतर्कता बरतने के लिए लोगों से अपील की जा रही है और इसके साथ ही ट्राई इंडिया की तरफ से भी यह मैसेज लगातार भेजा जा रहा है कि दूरसंचार कंपनियां 5G सेवाओं को सक्षम करने के लिए सिम को अपग्रेड करने के लिए ओटीपी, पिन, पासवर्ड या किसी व्यक्तिगत विवरण नहीं मांग रहे हैं। इसलिए ऐसे धोखाधड़ी वाले ऑफर से विशेष सावधान रहें। VTR आया वेरी गुड की श्रेणी में। VTR यानी कि वाल्मीकि Tiger Reserve प्रभावशाली मूल्यांकन में लगातार तीसरे बार वेरी गुड की श्रेणी में आ चुका है। बता दें कि अप्रैल माह में कुछ तकनीकी खराबी होने के कारण केवल गुड दिया गया था। बता दें कि VTR के क्षेत्र निदेशक डॉक्टर नेशामणि के द्वारा बताया गया कि इसके पूर्व वर्ष 2014 और 2018 में VTR को वेरी गुड रैंकिंग दी गई थी। उन्होंने बताया कि इस देश के बारह Tiger Reserve को उत्तम दर्जा मिला है, तो वहीं बीस Tiger Reserve को अति सुंदर की श्रेणी में दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि VTR में वर्तमान में बाघों की संख्या चौवन हो गई है। हैबिटेट प्रबंधन के मामले में VTR राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रशंसा मिल चुकी है। यह मिलने के बाद अंतर्राष्ट्रीय स्तर की मान्यता पाने वाला VTR देश का चौदहवां Tiger Reserve हो गया है। राजधानी में online challan से चालीस हजार वाहनों से वसूला गया जुर्माना। Bihar की राजधानी पटना में ट्रैफिक के सिस्टम में बदलाव हो गया है। अब ट्रैफिक नियमों का पालन न करने वाले लोगों के online challan काटे जा रहे हैं। ऐसे में अब तक online challan के जरिए छह crore रुपए का जुर्माना वसूला जा चुका है। मालूम हो कि राजधानी में 24 घंटे 2000 से ज्यादा कैमरों के जरिए ट्रैफिक नियम तोड़ने वालों पर नजर रखी जा रही है। बता दें कि आंकड़ों के अनुसार अब तक कुल चालीस हजार गाड़ियों से जुर्माना वसूला जा चुका है। हालांकि स्मार्ट सिटी के सीईओ के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार अब आंकड़े में गिरावट होने लगी है और लोग जागरूक होने लगे हैं। वहीं सीईओ के द्वारा वहीं सीईओ के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार लान जनरेट होने के तीन महीने के भीतर जुर्माना देना है। वहीं जो लोग चालाकी करते पाए जाते हैं तो उनके वाहनों का न तो ट्रांसफर होगा और न ही वे वाहन बेच सकेंगे। इसके साथ ही उनके वाहन का प्रदूषण और प्रमाण पत्र भी नहीं बन पाएगा। Bihta Airport की लागत 800 से बढ़कर हुई 1400 crore रुपए। बीते पांच वर्षों में Bihta Airport पर सिविल एनक्लेव के निर्माण का एस्टिमेट 800 crore रुपए से बढ़कर 1400 crore रुपए हो गया है। दरअसल सिविल एनक्लेव के निर्माण की शुरुआत दिसंबर वर्ष 2019 में होनी थी और वर्ष 2022 दिसंबर तक पूरी कर लेनी थी, लेकिन आठ एकड़ अतिरिक्त जमीन की मांग को लेकर सिविल एनक्लेव के निर्माण का मामला फंसता जा रहा है, जिसकी वजह से लागत 800 crore से बढ़कर 1400 crore हो गई है। बता दें कि एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के द्वारा Bihta Airport पर सिविल एनक्लेव के निर्माण को लेकर आरंभ में 108 एकड़ जमीन की जरूरत बताई गई थी, जिसके हिसाब से Bihar सरकार की ओर से उन्हें 108 एकड़ जमीन उपलब्ध करवा दी गई थी, लेकिन डीपीआर तैयार करने के दौरान 108 एकड़ जमीन कम पड़ गई। हालांकि अब राज्य सरकार की ओर से आठ एकड़ जमीन उपलब्ध करवाने की सहमति बन चुकी है। वहीं जमीन मिलने के बाद ही टेंडर निकाले जाएंगे। जल्द Bihar वासियों को मिलेगी जाम से मुक्ति। बहुत जल्द Bihar वासियों को जाम से मुक्ति मिलने वाली है। दरअसल राज्य के पंद्रह जिलों में यातायात सुगम हो सके इसके लिए जिलों में चार सौ तिरालीस चार नौ किलोमीटर सड़कें चौड़ी होंगी। मालूम हो कि इसके लिए पथ निर्माण विभाग के द्वारा दो हजार तीन सौ अंठानवे crore खर्च करने की योजना बनाई गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जिन पंद्रह जिलों के सड़कों को चौड़ा किया जाएगा उनमें Bihar की राजधानी पटना समेत नालंदा, वैशाली, पश्चिम चंपारण, बेगूसराय, मुंगेर, Aurangabad, Madhubani, पूर्णिया, गोपालगंज, छपरा, दरभंगा, कटिहार, सीतामढ़ी व किशनगंज शामिल हैं। अब Madhubani और Aurangabad में भी internet हुई बैन। दरभंगा के बाद अब Madhubani और Aurangabad के हसपुरा प्रखंड में भी internet पर बैन लगा दिया गया है। बता दें कि Madhubani में जहां आज शाम चार बजे तक internet बैन किया गया, तो वहीं Aurangabad के हसपुरा प्रखंड में internet आज रात दस बजे तक बैन करने का निर्णय लिया गया है। मालूम हो कि इसको लेकर गृह विभाग की ओर से अधिसूचना जारी कर दी गई है। वहीं इसको लेकर जिलों के डीएमएसपी की अनुशंसा पर आदेश भी जारी कर दिया गया है। अब इस दौरान Facebook, Twitter, WhatsApp, WeChat, Snapchat, Telegram समेत दो दर्जन से अधिक वेबसाइट का इस्तेमाल नहीं किया जा सकेगा। दरअसल गृह विभाग को ऐसी सूचना मिली है कि कुछ असामाजिक तत्वों के द्वारा Madhubani और Aurangabad के हसपुरा प्रखंड में internet सेवा का इस्तेमाल करते हुए अफवाह फैलाने की कोशिश की जाएगी। इसी को देखते हुए इन दोनों स्थानों पर internet बैन करने का निर्णय लिया गया। आठवें वेतन आयोग को लेकर केंद्र सरकार का बड़ा फैसला। वैसे केंद्रीय कर्मचारी जो आठवें वेतन आयोग की आस देख रहे हैं उनके लिए यह खबर जरूरी हो सकती है। बता दें कि सांसद रामनाथ ठाकुर के द्वारा राज्यसभा सत्र के दौरान इससे जुड़ा जब प्रश्न उठाया गया तो इसके जवाब में वित्त राज्य मंत्री पंकज चौधरी के द्वारा कहा गया कि महंगाई भत्ता और महंगाई राहत का भुगतान केंद्र सरकार के कर्मचारियों और पेंशन भोगियों की मुद्रास्फीति के कारण उनके वेतन और पेंशन के वास्तविक मूल्य में गिरावट की भरपाई के लिए किया जाता है। उन्होंने बताया कि जनवरी दो हज़ार तेईस में इन ड्रोन के पैच उन्होंने बताया कि जनवरी 2023 में इन दरों का वेतन और पेंशन के बयालीस प्रतिशत बढ़ा दिया गया है। औद्योगिक श्रमिकों के लिए अखिल भारतीय उपभोक्ता मूल्य सूचकांक के आधार पर डीए डीआर की दरें छह महीने में समय समय पर संशोधित की जाती है। वहीं जनवरी 2024 से डीए डीआर की दर पचास प्रतिशत पैच वहीं जनवरी 2024 से डीए डीआर की दर पचास प्रतिशत या उससे भी अधिक होने का अनुमान है। ISRO ने Sriharikota से एक साथ सात सैटेलाइट को किया लॉन्च। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि ISRO के द्वारा Sriharikota से एक साथ सात उपग्रहों को लॉन्च किया गया और इन उपग्रहों को उनकी निर्धारित कक्षा में स्थापित किया गया। बता दें कि इस बात की जानकारी खुद ISRO के द्वारा ट्वीट कर दी गई है। उन्होंने ट्वीट करते हुए लिखा कि P S L V dash C five six या D S dash S A R mission mission सफलतापूर्वक पूरा हो गया है। P S L V dash C five six वाहन ने सभी सात उपग्रहों को उनकी इच्छित कक्षाओं में सटीक रूप से प्रक्षेपित किया। इस अनुबंध के लिए at the rate N S I L dash India और सिंगापुर को धन्यवाद। मालूम हो कि यह बातें ISRO के द्वारा ट्वीट कर उपग्रह को निर्धारित कक्षाओं में सफलतापूर्वक स्थापित करने के बाद किया गया। शिक्षा मंत्री के बाईस दिन से ऑफिस न आने पर सुशील मोदी का बयान। Bihar सरकार के शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर और शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक को लेकर जब Bihar के पूर्व उप मुख्यमंत्री सुशील मोदी से पूछा गया कि इन दोनों में से मुख्यमंत्री के द्वारा किसके खिलाफ एक्शन किया जाएगा, इस पर उन्होंने कहा कि राज्य में महिलाओं से बर्बरता घटनाएं बढ़ रही हैं। बिजली मांगने पर गोलियां चलाई जा रही, नौकरी मांगने पर शिक्षकों पर ऊपर लाठीचार्ज किया जा रहा। शिक्षा मंत्री बीते 22 दिनों से कार्यालय नहीं आ रहे हैं, लेकिन सीएम नीतीश कुमार इन सभी मामलों पर चुप्पी साध कर बैठे हैं। कटिहार पुलिस बार बार अपना बयान बदल रही है और मंत्री गोली चलाने की वकालत कर रहे हैं। आरजेडी और जेडीयू को मणिपुर से पहले कटिहार और बेगूसराय जाना चाहिए था। उन्होंने कहा कि कटिहार गोलीकांड की न्यायिक जांच कराई जानी चाहिए और साथ ही मृतकों के परिवार वाले को मुआवजे के रूप में दस दस लाख रुपए दिया जाना चाहिए। इन सब के अलावा राज्य में 24 घंटे निर्बाध बिजली उपलब्ध कराई जानी चाहिए। के बाद कप्तान हार्दिक पांड्या ने कही बड़ी बात। बीते दिन भारत और वेस्टइंडीज के बीच खेले गए दूसरे वनडे मैच में वेस्टइंडीज ने भारत को छह विकेट से करारी शिकस्त दी और इस जीत के साथ ही वेस्टइंडीज ने तीन वनडे मैचों की सीरीज में एक एक से बराबरी कर ली है। वहीं इस हार के बाद कप्तान हार्दिक पांड्या के द्वारा कहा गया कि आज विकेट अच्छा था, यह पहले मैच के जैसा नहीं था, लेकिन हमारे बल्लेबाजों ने खराब शॉट खेले और अपने विकेट गंवाए। शार्दुल ने बेहतरीन गेंदबाजी की और उन्होंने हमारी उम्मीदों को जिंदा रखा। निराशा हुई, लेकिन और भी बहुत कुछ सीखने को मिला। जिस तरह से सलामी बल्लेबाजों ने बल्लेबाजी की, जिस तरह से किशन ने बल्लेबाजी की, यह भारतीय क्रिकेट के लिए महत्वपूर्ण है। मैं वनडे विश्व कप के लिए तैयार कर रहा हूँ, इसलिए कुछ अधिक ओवर कर रहा हूँ। धीरे धीरे मैं पूरी तरह से गेंदबाजी फिटनेस की ओर बढ़ रहा हूँ। इस समय मैं कछुआ हो गया हूँ, न कि खरगोश। सीरीज एक एक से बराबर रही और अब आखिरी मुकाबला निर्णायक होगा। अगला गेम दर्शकों के साथ साथ खिलाड़ियों के लिए भी रोमांचक होगा। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी रविवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो चार रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव सात शून्य रुपए प्रति लीटर है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ नौ दशमलव सात चार रुपए और डीजल छियानवे दशमलव तीन छह रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन शून्य रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव शून्य एक रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव छह एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव तीन एक रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सत्तर किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव तीन पांच रुपए और प्रति लीटर और डीजल पंचानवे दशमलव नौ नौ रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है मंजय कुमार, नौशद अंसारी, कृष्णा कुमार, अर्जुन राम, राजकिशोर महतो, मोहम्मद सकीर हुसैन, सदुल्ला पलवी, नन्नू गोलू कुमार, गोनर शर्मा, मोटो रंगीला, रविशंकर, राधा सोनी, वैद्यनाथ कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल है, आप खुद को साइबर ठगी से कैसे बचाते हैं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।